कॉंग्रेस के घोषना पत्र पर मुखवंतरी डॉक्टर मोहन यादों ने कटाक्ष करती हुए कहा कॉंग्रेस ने सब के साथ अन्याय करते हुए अपना समय गुजारा है ऐसे में उनके मोह पर न्याय शब्द शोभा नहीं देता कॉंग्रेस एक हारी हुई लड़ाई लड़ रही है अन्याय महिलाओ के साथ हमारे 29 सीट पर 29 में से केवल एक जगे कांग्रेस लड़ा रही हुए उसके उल्टा भाजपा छे जगे लड़ा रही हुए कि इससे धारी परिवार से बाहर नहीं आने दे रहे हैं सभी कांग्रेस के बड़े नेता से लिकेज अपोईशन के इंडिया गठबंदन के सब लोग अपने परिवार से बाहर किसी की इससदारी बरदास्त नहीं करतें अन्याय कहां कहां कौन-कौन से घुटाले उनके द्वरक नहीं किये गरीब के साथ किसान के साथ मजदूर के साथ किसी का भी कोई भी पैसा उनके हग कभी उनके खाते में नहीं जाने दिया कि खुद कांग्रेस के प्रधानमंत्री राहूल गांधी के पिता हम एक रुपया पहुचाते हैं पंद्राव पिसा पहुचता उसके उलेट माने मोजी जी की नेतुरत में पूरा का पूरा परीशा संबंधित हितिधारकों को पहुच रहा है तो इसका मतलब ही है कि अपने आप इसपस्त है कि ये केवल चुनाओं की द्रश्टी से करम कांडे कांग्रेस कांग्रेस एक हारी गुरी लड़ाई लड़ रही है में इस बात का संतोश से के पूरा प्रदेश मोदी में है और माने मोदी जी की नेतुरत में पूरे देश में एक अलेग बाहर हवा चल रहे हैं एक नई रितु का खासका राजनीतिक रितु ये भायच्पा को 400 पार के तरफ ले जाने के तरफ बढ़ रही है जिसने समिधान का माखो लुड़ाया जिनकी पुरवजों ने समिधान में संसुधन करके समिधान के मूल सरुप को विक्रत किया धारा 370 के माद्यम से पूरे देश में कश्मीर की एक अलग छविब बनाई जिसके कारण से 40,000 से ज्यादा लोगों का प्राण गए मानि मोदी जी ने धारा 370 हटा करके समिधान का मान बढ़ाया भारत को एकता खंटा को मजबूत किये इनको सोभा ने देता यह कुछ भी कहे कुण